पहले ऐसे होता था कि लोग बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते थे, मेहनत करते थे और सफल हो जाते थे अपने मेहनत के दम पर, यानी रात दिन पढ़ते थे, किताब खोल के रट जाते थे एक तरह से और एग्जामिनेशंस देते थे और क्वालिफाई कर जाते थे। लेकिन मैं बता दे रहा हूँ अब वैसा नहीं होने वाला, यानी आपका हार्ड वर्क से कहीं ज़्यादा मायने रहेगा स्मार्ट वर्क, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। पहला बात इसको ध्यान में रख लीजिए, क्योंकि याद रखिएगा दोस्तों कि रेस हमेशा घोड़ा जीतता है, गधा कभी रेस नहीं जीतता है, याद रखिएगा। क्योंकि गधा मेहनत बहुत ज़्यादा करता है घोड़े से, लेकिन रेस हमेशा घोड़ा ही जीतता है। इसीलिए मेहनत आप गधा जैसा करिए, लेकिन आपका जो तकनीक होगा वो आपका घोड़ा जैसा होना चाहिए, तभी आप फाइनली जीत पाएंगे, यानी आप एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि झारखंड में अगर देखेंगे जो औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का नोटिफिकेशन आया हुआ है, तो उससे रिलेटेड सभी जानकारी देंगे। यानी अगर देखा जाए तो ये एग्जाम कैसे होगा, इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होता है वो है Exam pattern, आपका कैसे सिलेक्शन होगा उस बारे में बताएंगे। साथ ही टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कब तक कब तक इसका लास्ट डेट है दोस्तों, ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो दोस्तों आप में से जो भी लोग नए हमारे इस चैनल में और गवर्नमेंट जॉब से अपडेट रहना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों ये है वैकेंसी, आप देख सकते हैं झारखंड JITOC यानी होता है औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी का एग्जाम है दोस्तों। और इसमें अगर देखेंगे कुल मिलाकर तो 900 प्लस यानी 900 से अधिक सीट है, चूंकि इसमें कुछ वैकेंसीज है रेगुलर वैकेंसीज जो हर कोई डाल सकता है, ठीक है, रेगुलर और है बैकलॉग वैकेंसीज, ठीक है, तो दोनों मिलाकर 900 से अधिक सीटें हैं दोस्तों। और इसमें अगर देखेंगे औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी, अगर इसमें आपका चयन हो जाता है तो सैलरी जो है दोस्तों वो देख सकते हैं वेतन लेवल सिक्स का है, जो कि एक अच्छा खासा सैलरी माना जाता है, जिसमें अगर देखेंगे तो पैंतीस हजार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ के बीच आपका सैलरी होगा। अब देखिए इसमें जो भी लोग फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, डेट बता देना चाहता हूं, जो कि होगा तेईस छह दो हजार तेईस से लेकर ये चलेगा बाईस सात दो हजार तेईस तक इसमें ऑनलाइन आवेदन होगा। और जिन दोस्तों को एलिजिबल है दोस्तों वो लोग जरूर फॉर्म को भर दीजिएगा। इसके लिए जो योग्यता चाहिए, क्वालिफिकेशन चाहिए दोस्तों, उसका मैं एक अलग वीडियो बना चुका हूं दोस्तों, तो वहां पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस वीडियो को देख लीजिएगा। जो भी लोग एलिजिबल है फॉर्म को जरूर भरिएगा। उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी को एक चीज और कहना चाहूंगा कि अगर आप लोग जनरल कंपटीशन एग्जाम में जीके जीएस यानी सामान्य अध्ययन अगर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको सामान्य अध्ययन है की तैयारी, बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, तो ये बुक मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा, जो कि है पूजा पब्लिकेशन का।
सामान्य ज्ञान। और ये सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी बुक है। इस बुक में देखेंगे दोस्तों तो ये बुक में दोस्तों आपको सारे टॉपिक आपको मिल जाएगा। यानी अगर देखेंगे तो सामान्य इतिहास, भूगोल, विज्ञान, साइंस टेक के सारे चीज, तो सारे चीज दिया हुआ है दोस्तों। और इस सटीक वे में अगर देखेंगे तो हर टॉपिक में अगर देखेंगे जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको एक अलग टेबल बनाकर दिया हुआ है। और इसमें अगर देखेंगे सारे चीज मतलब संग्रह, फैक्ट संग्रह को बेहतरीन तरीके से दिया हुआ है। और ये one kind of guide book है, यानी इससे अगर तैयारी करते हैं तो आपका जीके जीएस सारे टॉपिक का बेहतर तैयारी हो जाएगा। बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, आप चाहे तो वहां से चेकआउट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों इसका Exam pattern के बारे में। तो सबसे पहले जानिए दोस्तों, इसमें जो एग्जाम होगा दोस्तों ये सीबीटी मोड पे होगा। सीबीटी कहने का मतलब है ऑनलाइन एग्जाम, सीबीटी मोड इसको कहते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, ठीक है। ये ऑनलाइन एग्जाम होगा और वन स्टेज का एग्जाम होगा, यानी इसमें अगर पीटी मेंस की कोई क्राइटेरिया नहीं है, एक ही स्टेज में होगा और एक ही स्टेज में आपका एग्जाम ले लिया जाएगा। और ये एग्जाम जो होगा दोस्तों ये बिल्कुल ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, यानी अगर देखेंगे तो वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न यहाँ पे पूछा जाएगा। जो भी राइट आंसर होगा कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको ऑप्शंस मिलेगा, उन चार ऑप्शंस में से जो राइट आंसर है वो आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होगा, जिसमें अगर देखेंगे तो तीन पेपर का परीक्षा होगा दोस्तों, पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री, यानी तीन पेपर। यहाँ पे देखिए तीन पेपर में क्या है, पहला पेपर जो है दोस्तों वो रखा गया है भाषा एवं सामान्य ज्ञान का पेपर रहेगा, जिसमें 120 प्रश्न पूछा जाएगा और समय आपको दो घंटा मिलेगा, यानी दो घंटा में आपको 120 प्रश्न सॉल्व करना है। हालांकि इसमें क्वालिफाइंग नेचर का पेपर रहेगा दोस्तों, इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ थर्टी परसेंट मार्क्स आपको लाना जरूरी है, तभी जाकर आपका paper two, paper third check होगा। यहां पे अगर आप फेल कर जाते हैं, थर्टी परसेंट से बिलो मार्क्स ले आते हैं, तो आपका पेपर टू और पेपर थर्ड चेक ही नहीं होगा, इस बात को जान लीजिए। तो भाषा एवं सामान्य ज्ञान में अगर देखेंगे तो यहाँ पे इसको दो भागों में बांट दिया गया है, क्योंकि पहला जो है भाषा ज्ञान, तो भाषा ज्ञान वाला एक अलग सेगमेंट है और सामान्य अध्ययन एक अलग सेगमेंट है। भाषा ज्ञान में देखेंगे दोस्तों तो भाषा ज्ञान में देखिए हिंदी से 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा और इंग्लिश से आपको 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा। हिंदी में जो क्वेश्चंस रहेगा बेसिकली दोस्तों वो आपका कंप्रीहेंशन रहेगा, यानी हिंदी अनुच्छेद आधारित कुछ प्रश्न रहेगा, जिसमें से अगर देखेंगे तो हिंदी आधारित 10 या 15 क्वेश्चंस आपको अनुच्छेद आधारित प्रश्न पूछा जाएगा और बाकी जो 10 क्वेश्चंस होगा दोस्तों वो आपका ग्रामर यानी हिंदी व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। इसका एक अलग वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, अगर आप देखना चाहते हैं कि हिंदी में किस प्रकार के प्रश्न पूछा जाता है तो आप चैनल में जाकर देख सकते हैं। और इंग्लिश का भी ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, हिंदी इंग्लिश में भी देखेंगे तो सेम उसी प्रकार के प्रश्न पूछा जाएगा, यानी पंद्रह क्वेश्चन जो होगा वो आपका पैसेज पैराग्राफ कंप्रीहेंशन आधारित प्रश्न पूछा जाएगा पंद्रह, और बाकी अगर दस देखेंगे तो वो आपका इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाएगा। इंग्लिश ग्रामर रिलेटेड कहने का मतलब है दोस्तों नाउन, प्रोनाउन, आर्टिकल्स, प्रीपोजिशन से ही बेसिकली प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो ये रहा भाषा ज्ञान वाला। और सामान्य अध्ययन में अगर आएंगे तो सामान्य अध्ययन में देख सकते हैं दोस्तों झारखंड जीके, ठीक है, झारखंड जीके है, फिर है सामान्य विज्ञान है, सामान्य गणित है, रीजनिंग है और कंप्यूटर है। तो इसमें अगर देखेंगे हर एक सेगमेंट के हिसाब से तो झारखंड जीके से दोस्तों 30 क्वेश्चंस पूछा जाएगा और बाकी सारे के सारे में देखेंगे तो 10-10 क्वेश्चंस, यहाँ से भी 10 क्वेश्चंस, यहाँ पे भी 10 क्वेश्चंस। यानी अगर झारखंड जीके को ज्यादा वेटेज दिया गया, यहाँ पे 30 प्रश्न सिर्फ और सिर्फ झारखंड जीके से रहेगा, बाकी सामान्य विज्ञान से 10, सामान्य गणित से 10, रीजनिंग से 10 और कंप्यूटर से 10 प्रश्न आपको पूछा जाएगा। तो ये रहा पेपर वन बेसिकली, ठीक है। अब यहाँ पे 30% मार्क्स अगर ले आते हैं तो आपका पेपर टू चेक होगा और पेपर टू जो है दोस्तों वो है क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा, यानी इसमें देखेंगे तो पंद्रह भाषा को रखा गया है और इन पंद्रह भाषा में से जो आपको सूटेबल लगे, जिसमें लगे आपको जानकारी है, आप फॉर्म फिलअप करते वक्त उसी को अपना भाषा चुनेंगे। परीक्षा में आपका पेपर टू में वही वाला पेपर से प्रश्न पूछा जाएगा। ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा और इसमें अगर देखेंगे तो 100 क्वेश्चंस यहाँ पे भी पूछा जाएगा, समय यहाँ पे भी आपको दो घंटा मिलेगा। हर एक पेपर में अगर देखेंगे तो हर एक क्वेश्चंस में जो मार्क्स मिलेगा दोस्तों वो तीन अंक, तीन अंक हर एक क्वेश्चंस में मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग है यहाँ पे दोस्तों, हर एक गलत उत्तर में आपका क्या होगा, एक अंक का कटौती किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। हर एक सही आंसर में तीन अंक, गलत अगर उत्तर करते हैं तो एक अंक काट लिया जाएगा। तो पंद्रह जो भाषा है दोस्तों वो क्षेत्रीय जनजातीय, इसमें देख सकते हैं क्या क्या है। हिंदी को रखा गया, आप हिंदी चाहे तो रख सकते हैं, इंग्लिश भी रख सकते हैं, उर्दू है, संथाली है, बंगला है, मुंडारी है, हो है, खड़िया है, कुडुक है, कुरमाली है, फिर देखेंगे तो खोट्ठा है, नागपुरी है, पंचपरगनिया है, उड़िया है, संस्कृत है। तो ये भाषा है दोस्तों। इसका भी syllabus ऑलरेडी दिया हुआ है दोस्तों। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पे उसका सारा सब्जेक्ट का मैं पीडीएफ ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया हूँ। वहां पे आपका हर एक सब्जेक्ट का जो syllabus है, अगर आप जैसे हिंदी रखना चाहते हो तो हिंदी में क्या क्या पढ़ना है वो चीज दिया हुआ है। आगे मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा खासकर हिंदी, खोट्ठा और नागपुरी वालों के लिए, जिसमें मैं आपका बुक भी सजेस्ट कर दूंगा, कौन कौन सा बुक पढ़ना है, बुक कहाँ पे मिलेगा, सारा चीज मैं आगे बताऊंगा। तो यहां से सौ प्रश्न दो घंटा यहां पे भी मिलेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप के ये भी आपका रहेगा। अब आते हैं पेपर थर्ड के बारे में। देखिए दोस्तों पेपर थर्ड जो है वो है तकनीकी ज्ञान। इसमें 120 क्वेश्चन पूछा जाएगा, यहाँ पे भी समय अगर देखेंगे तो आपको दो घंटा मिलेगा। तकनीकी ज्ञान कहने का मतलब है दोस्तों सिंपल सा है कि औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी, तो इंडस्ट्रियल से रिलेटेड है, यानी टेक्निकल सब्जेक्ट जो आपका रहेगा, आपका जो भी आप किए हैं, चाहे आप आईटीआई ट्रेड से हो, डिप्लोमा ट्रेड से हो, ठीक है, बट जो भी आपका ट्रेड रहा है उसमें, चाहे मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, फील्डर हो, फिटर हो, तो रिलेटेड जो भी आपका ट्रेड है वहां से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। बेसिकली ऑब्जेक्टिव टाइप का 120 क्वेश्चंस रहेगा। और इसमें एक चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों कि इसमें भी नेगेटिव मार्किंग है और यहां पे जो कट ऑफ है, यानी इतना परसेंट मार्क्स आपको मिनिमम लाना होगा क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। जिसमें देखेंगे तो जनरल में 40 परसेंट मार्क्स लाना ही पड़ेगा, तभी आप क्वालिफाई करेंगे। ईडब्ल्यूएस 40 परसेंट, बीसी टू में देखेंगे 36.5, बीसी वन में देखेंगे तो 34 परसेंट लाना है, एससी एसटी फीमेल में देखेंगे तो 32 और आदिम जनजाति में 30 परसेंट मार्क्स आपको लाना पड़ेगा, तभी जाकर दोस्तों आप इस पेपर में क्वालिफाई करेंगे। और एक चीज बता दूं कि यहां पे जो तीन पेपर आपको दिख रहा है, इन तीन में से सिर्फ और सिर्फ आपका जो मेरिट डिसाइड होगा दोस्तों वो पेपर थर्ड से ही मेरिट डिसाइड होगा।
यानी पेपर वन ये भी बिल्कुल क्वालिफाइंग नेचर का है, पेपर जो टू है इसमें भी थर्टी परसेंट मार्क्स लाइए और ये भी क्वालिफाइंग नेचर का है, ठीक है। यहाँ पे तो आपका जो मेरिट फाइनल डिसाइड होगा दोस्तों वो पेपर थर्ड, यानी पेपर थर्ड के मार्क्स बेसिस पे ही आपका मेरिट डिसाइड करेगा। यहाँ पे ये दोनों पेपर का अंक आपका फाइनली मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा, मेरिट जो के अंक जोड़ा जाएगा वो सिर्फ और सिर्फ पेपर थर्ड पे ही जोड़ा जाएगा और इसमें कोई इंटरव्यू का प्रावधान नहीं है दोस्तों। इसको अगर क्वालिफाई करते हैं तो सीधा आपका डीवी के लिए बुलाया आएगा, डीवी क्लियर है तो आप फाइनली अंक के हिसाब से अगर आप मेरिट में आते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये रहा दोस्तों झारखंड में जो औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा का नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में बताएं। और इसमें अगर देखेंगे एक चीज और बताना चाहूंगा दोस्तों, ये जो 900 से अधिक सीटें हैं इसमें अगर देखेंगे तो सैंतीस अलग-अलग पदों की वैकेंसीज है, यानी अलग-अलग ट्रेड में। तो काफी बढ़िया है दोस्तों, हर लोगों को मौका मिलेगा, हर ट्रेड की वैकेंसीज है इसमें और 900 से प्लस अधिक वैकेंसीज है जो कि एक बड़ी अपॉर्चुनिटीज है अगर देखा जाए झारखंड में। तो ये रहा दोस्तों इससे रिलेटेड सारी यहाँ पे जानकारी। आगे मैं एक वीडियो के माध्यम से आपका जो क्षेत्रीय जनजातीय भाषा है उसको भी मैं क्लियर कर दूंगा। ये वीडियो और ये जानकारी दोस्तों आप सभी को अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you.